हेलो, नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज जिस स्टॉक की मैं चर्चा करने वाला हूं उसका नाम है रेस्टोरेंट ब्रांड्स एशिया, जिसे आप आम भाषा में बोलेंगे तो BurgerKing भी कहते हैं। जी हाँ, लेकिन अब इसके ऊपर वीडियो बनाने का आप कह सकते हैं ज़रूरत क्यों पड़ गई या इसके ऊपर वीडियो अभी क्यों बनानी चाहिए, इसका जिक्र मैं आपसे करूंगा। देखिए, करेंटली आप देखेंगे तो स्टॉक लिटरली 96 रुपीज़ में ना लगातार स्ट्रगल करता दिखाई दे रहा है। 96 रुपीज़ से लेकर के 96 रुपीज़ समथिंग पैसे के आसपास ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है। अगर आप इसका आज लो देखेंगे तो ये 95.55 रुपीज़ में, जी हाँ, कितना 95.55 में, ठीक है। और आप देखें वहां से जंप होकर के 96.5 यानी एक रुपए के ऊपर नीचे स्टॉक ट्रेड कर रहा है दोस्तों, ठीक है। और अब प्रॉब्लम ये है कि भाई ये जो स्टॉक ट्रेड कर रहा है, अब निवेशकों को लग रहा है क्या ये स्टॉक खरीदने लायक हो गया है क्या, क्योंकि देखिए स्टॉक में जिस प्रकार की गिरावट हुई है, आप देखें पिछले छः महीने में स्टॉक ऊपरी स्तरों से अगर आप देखेंगे तो ऑलमोस्ट आपको ये स्टॉक 24.47% की गिरावट पिछले एक साल में ये स्टॉक आपके सामने आप देखेंगे तो लगभग 25.20%, कितना 25.20% ये स्टॉक इतना ज़्यादा टूट चुका है, ठीक है। अब आप देखें कि 25.20% का आप कह सकते हैं कंपनी में यहाँ पे गिरावट हो रही है, हो चुकी है। तो प्रश्न ये बनता है कि क्या ये आप कह सकते हैं एक्यूमुलेशन का मौका है, बाइंग का मौका है, या क्या करना चाहिए, इसका क्या होना चाहिए। तो देखिए मैं आपको बताता हूं, आप देखेंगे यहाँ पे कि भाई ये जो स्टॉक है पिछले पांच सालों के अंदर अंदर ऊपरी स्तरों से आप देखें तो चला गया 27%, ठीक है, पांच सालों में ऊपरी सत्ताईस, सत्ताईस परसेंट, यानी जब इसके, जब से इसके इंसेप्शन हुआ है स्टॉक कहीं नहीं गिरा है। हाँ आप देखें ये, ये और अब धीरे धीरे स्टॉक वहीं वापस आने की कोशिश कर रहा है। कौन से एरियाज हैं ये दोस्तों, ये आप देखेंगे तो 90 रुपीज़, आप देखें 88.30 और अब ये वापस यहाँ से 96 तक आ चुका है। यानी यहाँ से मोर और लेस आप कह सकते हैं 10 टू 15% एट मैक्स, एट मैक्स की आपको गिरावट देखने को मिल रही है, मैक्सिमम की बात कर रहा हूं मैं। और जब हम यहां से एक बार जंप देखते हैं ना, ये देखिए 46%, आप देखें यहाँ पे तो कितना है 45%, यानी 15% की गिरावट और 46% का रिटर्न। तो भाई मेरा ये कहना है अगर आप यहाँ से आने वाले समय में एक लॉन्ग टर्म की सोच सोचते हैं, और देखिए मैं आपको बता रहा हूँ अगर बाजार का साथ मिला ना शॉर्ट टर्म में, ठीक है, शॉर्ट टर्म में स्टॉक एटलीस्ट 120 से लेकर के 125 जाने की हिम्मत रखता है। लेकिन देखिए इसको जाने के लिए ना बहुत सारे दो तीन फैक्टर हैं जो आपको अपने दिमाग में रखने होंगे। वो क्या फैक्टर्स हैं? देखिए, सबसे पहले एक बात समझिए, अब रेस्टोरेंट ब्रांड एशिया ना सबसे पहला है हंड्रेड रुपीज़ का एक साइकोलॉजिकल रेजिस्टेंस, क्योंकि सौ रुपये एक बहुत बहुत मजबूत सपोर्ट था, ठीक है, वो टूट गया तो अब ये उतना ही मजबूत रेजिस्टेंस बन चुका है। एक सौ रुपये और एक सौ दस रुपये, जब तक ये स्टॉक इस दस रुपए को तोड़ करके एक बड़ी तेजी नहीं दिखाता तो मैं बता दूं कोई बहुत बड़ी रैली नहीं होने वाली। स्टॉक या तो एक बार यहीं जाकर के अटक जाएगा, कंसोलिडेशन फेज में रहेगा, या हंड्रेड रुपीज़ को ही नहीं तोड़ पाएगा। और रेस्टोरेंट ब्रांड एशिया के लिए अगर मैं निचले स्तरों में देखूं तो ये जो 85 से लेकर के 88 का लेवल है ना, ये एक ह्यूमंगस सपोर्ट है, ठीक है, यानी यहां से आप मोरल लिख सकते हैं 10%। तो भाई जिसको भी अगर आप कह सकते हैं यहां से खरीदारी करनी है और एक स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस लगाना है, मेरे हिसाब से ना उनको या तो 88 अगर थोड़ा रिस्क ले सकते हैं, बहुत ही कम रिस्क लेना है 90 के थोड़ा सा नीचे लगा लीजिए, और अगर एक थोड़ा हैवी ले सकते हैं देन 85। मुझे ऐसा लगता है जो वर्स्ट केस सिनारियो था वो ऑलमोस्ट रेस्टोरेंट ब्रांड के लिए ओवर हो चुका है। ओवर क्यों हो गया है बोल रहा हूं मैं, आप एक बात समझिए। मैं अगर आपको बताऊं ना कि जो रेस्टोरेंट ब्रांड एशिया है उसमें एक भयंकर गिरावट जब हुई, इसमें यम रेस्टोरेंट ने अपनी एक बहुत बहुत बड़ी जो हिस्सेदारी थी उसे बेच दी, और उसके बाद से स्टॉक जिस प्रकार की गिरावट दिखानी शुरू किया है, जिस प्रकार से गिर रहा है, वो अपने आप में फिनोमिनल है। प्लस मार्च क्वार्टर में जो अपडेट निकल के आई शेयर होल्डिंग पैटर्न की, वो ये क्या दिखा रही है मैं आपके साथ शेयर करता हूं। देखिए हम चलते हैं यहाँ पे, इसके ऊपर कभी और चर्चा करेंगे, आज शेयर होल्डिंग पैटर्न में ही चलते हैं। आप देखिए, देखिए स्टॉक 15.39% में मार्च क्वार्टर की जो अपडेट आई है, एफ आई आईज 24.86% की यहाँ पे कह सकते हैं हिस्सेदारी है, यहाँ पे बेचा गया एफ आई आई द्वारा। डी आई आईज की आप देखेंगे 23.67% के बाद घट करके 23.15% हो गई है, ठीक है। और पब्लिक की होल्डिंग बढ़ गई है भाई, 34.04 से बढ़ गई 36.61%। अब एक समय में दिसंबर 2022 में ये साढ़े इक्कीस परसेंट थी, वो बढ़ बढ़ करके छत्तीस दशमलव छः एक परसेंट पे आ गई है, और ये तब कतई अच्छा साइन नहीं था, ठीक है। और अगर आपको याद हो, मैंने जब भी BurgerKing बताया, मैंने हमेशा कहा कि भाई देखिए 130, 134 में एक प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए, क्योंकि खास करके तब जब एक एनालिसिस हुई थी कि भाई, अ, कह सकते हैं आप कि एक होल्डिंग है वो भी चीज़ जा रही है दोस्तों, ठीक है, ब्लॉक डील के थ्रू, ठीक है, तो यही कारण था। अब ये Q S R Asia P D limited की आप देखें, हाँ नाम अगर आप देखेंगे ना डी आई एस की, आप देखें ज़रा आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल लाइफ इंश्योरेंस ने अपना स्टेक बढ़ाया है, ठीक है। आप देखें यहाँ पे टाटा म्यूचुअल फंड ने अपना स्टेक बढ़ाया है, ठीक है। और इतना ही नहीं, अगर मैं आपको बता दूं, क्वांट है ना, Quant mutual fund, small cap fund, उसने अपनी हिस्सेदारी बरकरार रखी है पिछले दो आप कह सकते हैं क्वार्टर के साथ। और इतना ही नहीं, मैं आपको एक और नाम दिखाता हूं जो चौंकाने वाला लगेगा। आप देखें यहाँ पे आ, आदित्य बिरला ने भी अपना यहाँ जो स्टेक है वो सिर्फ और सिर्फ बढ़ाया है, ठीक है। बजाज आलियांस का भी बढ़ा हुआ है। अब चर्चा कर लेते हैं क्या एफ आई एस की नहीं, डी आई एस की नहीं, एफ आई एस की। देखिए अमानसा होल्डिंग प्राइवेट लिमिटेड तीन परसेंट ज़्यादा, गोल्डमैन सैक्स फंड को आप देखेंगे 1.98 से बढ़ करके 2.22% हो गया है, ठीक है। कितना? 2.22% हो गया है। तो आप समझिए जो बड़े इन्वेस्टर हैं वो धीरे-धीरे अपना माल बढ़ा रहे हैं। और मुझे लगता है कि यहाँ से गिराने के लिए यानी गिरने के लिए आप देखेंगे तो कुछ बहुत ज़्यादा नहीं है, बल्कि ऊपर जाने के लिए ज़्यादा। लेकिन हाँ, स्टॉप लॉस लगाना है आपको तो 85 का एक स्ट्रिक्ट मुझे ऐसा लगता है आपको लगाना चाहिए, या अगर आप बहुत ही कंजर्वेटिव हैं तो भाई साहब 90 रुपीज़ का लगाएं, 2-4% की गिरावट से आपको कुछ नहीं होने वाला, ठीक है। और अगर ऐसा गिरे वो चुपचाप वहाँ से निकल जाएं। बट यहाँ से एक रिस्क रिवॉर्ड के हिसाब से देखेंगे तो मुझे लगता है रिवॉर्ड की तरफ चीज़ें ज़्यादा हैं, रिस्क की तरफ कम है। हाँ, अब बाज़ार में कोई बहुत बड़ी गिरावट होने लग जाएगी या बाज़ार ही गिरने लग जाएगा, वॉर बहुत ज़्यादा होने लग जाएंगी, तो मैं नहीं कह सकता आपसे। लेकिन हाँ, on a normal case scenario चीज़ें काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती हमको दिखाई दे रही हैं, ठीक है। यहाँ तक जुड़े रहें, इस बात का बहुत बहुत धन्यवाद। ये इस वीडियो का अंत है। जय हिंद दोस्तों।